लाइक कर दीजे इस वीडियो को और सब्सक्राइब को लिजे चैनल को और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा साधे साथ All का बटन दबा लिजेएगा कमपनी ने हर बजट के अंदर एक अपना 5G स्मार्टफोन लाँच कर रखा है तो इससे ये पता लगता है कि 5G जल्द ही आ जाएगा यानि कि एक दो साल के अंदर जल्द ही आ सकता है 5G अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको कौन सा फोन लेना चाहिए क्योंकि सस्ता और महगा ये दोनों ही बजट में भी फोन लाँच हो चुके है चाहिए आप उपर बजट में जाए या फिर नीचे बजट में आए दोनों ही कैटेगरी में आप लगों को 5G फोन मिल जाता है तो यहाँ पर सवाल ये उड़ता है कि अब आपको कौन सा फोन लेना है ससता 5G स्मार्ट फोन लेना है या फिर महगा यहाँ पर रेडमी भी आप लोगों के लिए रेडमी नोट 10 5G नाम से एक 5G स्मार्ट फोन लाने वाला है तो अगर देखें तो यहाँ पर आप लोगों को सवाल ये पैदा होता है कि कौन सा ले तो मेरी राय अगर आप माने तो आपको लेना चाहिए एक सस्ता 5G स्मार्टफोन जिससे कि आपके पैसे भी कम खर्चा होंगे और आपका जो फ्यूचर है वो भी सिक्यूर और प्रूफ हो जाएगा जिससे कि आप आगे जो है उस फोन को यूज कर पाएंगे और कम खीमत में भी लेने के बावजूद आप 5G यूज कर रहे होंगे जिससे कि आपका ज़्यादा पैसा भी नहीं खर्चा होगा और आपको ज़्यादा महंगा फोन भी नहीं लेना पड़ेगा तो मेरी माने तो यहाँ पर आप 5G स्मार्टफोन लें तो यहाँ पर आज के इसी वीडियो में इसी तरह से आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कुछ सस्ते 5G स्मार्टफोन तो चलिए इस वीडियो को जल्दे से स्टार्ट करते हैं और बताते हैं आप लोगों को यह सबसे पहले हमारा जो सबसे सस्ता स्मार्टफोन है वो आता है OPPO के तरफ से A53S ये एक 5G स्मार्टफोन है इसमें आप लोगों को एक अच्छा प्रोसेसर मिल जाता है और आप लोगों को बाकी ओधर चीज़े भी बहुत ही अच्छी मिलती है यानि कि इसपेक्स के मामले में ये फोन बहुत ही अच्छा निकल कराता है और प्राइस भी बहुत ही कम है ये फोन आप लोगों को सबसे सस्ता फोन मिलता है चलिए जानते हैं इस फोन की इसपेक्स और प्राइस भी आप लोगों को बता देते हैं इस फून में आप लोगों को Okta को 2.2 Gigs का MediaTek Dimensity 700 series देखने को मिलती है जो कि 6GB RAM और 118GB के Intelligent storage के साथ आता है ये फून देखने में फून बहुत ही stylish और बहतरीन लगेगा आप लोगों को edges और chin पतले मिलते water drop knowledge display देखने को मिलती है इस फून में आप लोगो 6.52 इंचेस की HD plus display देखने को मिलती ही 60Hz के refresh rate के साथ जहां पर अगर camera की बात के तो इस फून में आप लोगो 13 plus 2 plus 2 megapixel का आप लोगो को triple camera मिलता है LED flash के साथ और 8 megapixel का front में camera देखने को मिलता है वहीं पर अगर battery की बात करें तो 5000 mh की battery आप लोगो को इस फून में मिलती है और USB type sweep और fingerprint sensor 5G support और dual sim का support आप लोगो मिल जाता है जहां पर अगर इस फून की price की बात करें तो यह फून आप लोगो को 14,990 रुपई कीमत में मिल जाता है तो यह एक बहुत ही सस्ता phone है तो दूसरा phone हमारा निकल कर आता है यहाँ पर Realme के तरफ से और यह भी phone बहुत ही सस्ता है जो के Realme 8 5G के नाम से आता है इस फून में आप लोगो कमाल के specs मिल जाती है और phone देखने में बहुत ही stylish लगता है चलिए जानते हैं इस phone के specs और price Realme 8 5G के अगर बात के तो इस phone आप लोगों को Octa को 2.2 Gigs के Media Tech Dimensity 700 user इसके साथ आप लोगों को मिलता है जहां पर आप लोगो 4GB RAM और 108GB का Intellectual storage मिलता है 6.5 inches की full SD 90 Hz के refresh rate वाली डिस्प्ले मिलती फून देखने में बहुत ही stylish लगता है अगर बात करें एक camera की तो 48 प्लस 2 प्लस 2 Megapixel का आप लोगों को triple camera देखने को मिलता है एलेडी फ्लेश के साथ और 16 Megapixel का front में camera देखने को मिलता है तो camera performance बहुत ही लाजवाब मिलती इस फून में फून देखने में बहुत ही stylish लगता है वही पर अगर बैटरी की बात करें तो इस फून में आप लोगों को 5000 इमिच की बड़ी बैटरी को चार्जिंग का option और USB Type-C port मिलता है जहां पर आप लोगों को realme की तरफ से narzo 30 pro phone मिल जाता है इस फून में आप लोगों कमाल के specs मिलती है 5G phone है और future pro phone बन जाता है अगर आप 17,000 रुपे लगा देते हैं क्योंकि बहुत ही अच्छा phone है gaming करना हो और आप लोगों को movie वगरा देखना हो या फिर day by day में यूज़ करना तो बहुत ही जबर और बेहतरीन लगता है front और back से बात कर अगर display के तो 6.5 inches की full HD display देखने को मिलती ही जो की 120 Hz के refresh rate के साथ आती है जहां पर आपको gaming करने में बहुत ही मदद मिलती है camera की बात के तो 48 plus 8 plus 2 megapixel का आप लोगों को triple camera मिलता है LED flash के साथ और 16 megapixel का frenumic camera देखने को मिलता है battery की बात के तो 5000 image की बड़ी battery touch charging option और USB type c port आप लोगों को इस phone में देखने को मिल जाता है तो phone बहुत ही अच्छा निकल कर आता है और अगर इस phone के price की बात करे तो phone आप लोगों को 16,999 रुपए यानि कि 17,000 रुपई की इमत में ये phone आप लोगों को मिल जाता है और इन phone में आप लोगों को अच्छा camera performance भी मिल जाती है इन phone में आप लोगों को अच्छी display भी मिल जाती है 90 Hz और 120 Hz का refresh rate भी मिल रहा है processor भी बहुत अच्छी है जिन में आप gaming भी आराम से कर सकते हैं और camera performance भी लाजवाब मिलती है जिससे कि आप अच्छे चे पिक्स भी ले सकते हैं तो आप लोगों comment box में बताइए कि आप लोगों को कौन सा phone इन में से इससे best लग रहा है आप कौन सा लेनी को सोच रहे हैं comment box में जरूर बताइएगा अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा अगर आपने हमारे इस चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजो notification के bell icon को दबाना मत भूलिएगा चलिए मिलते हैं आप से नेक्शे वीए में थैंक यू फॉर वाचिंग बाइट केर एंट जाहिए